Bachelor of commerce यानी कि BCom में आपको कौन से टॉपिक के ऊपर पढ़ाया जाता है, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, कहाँ पर जॉब मिल सकती है, जॉब टाइटल क्या हो सकता है, आगे की पढ़ाई कैसे करनी है, इन सभी टॉपिक्स के ऊपर बात कर रहे हैं। तो BCom का कोर्स जो है वो तीन साल का होता है, जिसमें छः सेमेस्टर होते हैं, यानी कि एक साल में दो सेमेस्टर होते हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो बारहवीं कक्षा तक की पढ़ाई जो है वो पूरी होनी चाहिए आपकी। तो ऑब्वियसली बारहवीं की पढ़ाई जो है वो आपकी commerce स्ट्रीम से पूरी होनी चाहिए, तब जाकर के आप जो है वो BCom के कोर्स के लिए एडमिशन लेंगे। तो अब इस बात पे नज़र डाल लेते हैं कि मोटा मोटी आपको कौन सी चीज़ों को पढ़ाया जाएगा, कौन सी चीज़ें कवर होंगी, उसके बाद सब्जेक्ट के बारे में जानेंगे। तो मैनेजरियल स्किल्स के बारे में सिखाया जाएगा, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को कवर किया जाएगा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट लॉज और इकोनॉमिक पॉलिसीज इनको भी कवर किया जाएगा। अब इनको सब्जेक्ट में कैसे बांटा है, अकाउंटेंसी, कॉस्ट अकाउंटेंसी, इसके बाद आता है statistic, management, human resources, computers. तो कंप्यूटर्स का जो है वो ऑप्शनल होता है पेपर, या ऑप्शनल वो सब्जेक्ट है, अगर आप चाहें तो ले सकते हैं, ना चाहें तो ना भी ले सकते हैं। इसके बाद इकोनॉमिक्स का ज्ञान होगा, लॉ के बारे में थोड़ा सा पढ़ाया जाएगा, मार्केटिंग के बारे में थोड़ा सा पढ़ाया जाएगा, फाइनेंस के बारे में थोड़ा सा पढ़ाया जाएगा। अब बात ये करते हैं कि स्पेशलाइजेशन जो लास्ट ईयर में आपका होता है वो आप किस में कर सकते हैं। BCom में क्या है कि बहुत कम कॉलेजेस ऐसे हैं जो कि बहुत सारे ऑप्शंस देते हैं स्पेशलाइजेशन के लिए। बहुत से कॉलेजेस जो हैं वो अकाउंटेंसी और ऑडिटिंग के ऊपर ही जो है वो स्पेशलाइजेशन ऑफर करते हैं, लेकिन BCom के अंदर आप अकाउंटिंग एंड फाइनेंस में भी स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं, ई commerce में भी स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं, फॉरेन ट्रेड में भी स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं, कंप्यूटर एप्लीकेशन में भी स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं और ऑनर्स में भी आप जा सकते हैं, BCom ऑनर्स। अब BCom ऑनर्स की क्या है कि डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि जो मैंने अभी आपको सब्जेक्ट बताए या जो भी मेन मैंने स्ट्रीम्स बताए जो कि इसके अंदर कवर होते हैं, उन्हीं को और ज़्यादा इन डेप्थ पढ़ाया जाता है। तो जितना ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज होगा उतना ही ज़्यादा कैंडिडेट जो है वो निखर करके आएगा, उतना ही ज़्यादा उसे नॉलेज होगा, स्किल होगा, अच्छे तरीके से काम करेगा। तो इसकी वजह से ऑनर्स को डिमांड ज़्यादा होती है। लेकिन ऑनर्स के लिए अगर एडमिशन लेना है तो कॉलेज में अलग से एंट्रेंस एग्जाम होती है, उसे क्रैक करना पड़ता है, तब जा करके आपको BCom ऑनर्स में जो है वो एडमिशन मिल पाती है। अब इस बात पे नज़र डालेंगे कि कहाँ पर नौकरी मिल सकती है। तो अभी तक आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो फटाफट वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो यहाँ पर आपको बैंक में नौकरी मिल सकती है, बिजनेस कंसल्टेंसीज में आपको नौकरी मिल सकती है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में आप जा सकते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं, फॉरेन ट्रेड कंपनीज में जा सकते हैं, इंडस्ट्रियल हाउसेस में जा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के सेक्टर में जा सकते हैं, मार्केटिंग कंपनीज में जा सकते हैं, मर्चेंट बैंकिंग में जा सकते हैं और पब्लिक अकाउंटिंग के सेक्टर में भी आप जा सकते हैं। अब आपके जॉब टाइटल्स क्या होंगे, तो आप एज अ अकाउंटेंट के तौर पर काम कर सकते हैं, ऑडिटर के तौर पर काम कर सकते हैं, बजट एनालिस्ट के तौर पर काम कर सकते हैं, बिजनेस कंसल्टेंट के तौर पर काम कर सकते हैं, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के तौर पर काम कर सकते हैं, कॉस्ट एस्टिमेटर के जॉब के लिए जा सकते हैं, फाइनेंस मैनेजर के जॉब के लिए जा सकते हैं, फाइनेंस एनालिस्ट के जॉब के लिए जा सकते हैं, या स्टॉक ब्रोकिंग भी आप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपके लिए ओपन रहती है या इन सारे प्रोफाइल्स के लिए जो है वो आप अप्लाई ज़रूर कर सकते हैं। अब बात आती है कि आगे की पढ़ाई कैसे की जाए या क्या ऑप्शन रह जाते हैं। तो सबसे बढ़िया ऑप्शन तो यही रह जाता है कि आपने अगर BCom किया हुआ है और फाइनेंस आपका सब्जेक्ट था तो एमबीए इन फाइनेंस कर सकते हैं, आगे चल के बहुत बढ़िया करियर बना सकते हैं। या आप एमकॉम भी कर सकते हैं, मास्टर्स इन commerce, उसके अंदर भी आप अपना और स्पेशलाइज सब्जेक्ट चूज़ करके मास्टर्स भी कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के ये पूरा लेखा जोखा होता है BCom का। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।